Hello and welcome to Telly Express, your one stop destination for all entertainment news. दोस्तों, सीरियल ये रिश्ता क्या कहलाता है में एक बहुत बड़ा ज़बरदस्त twist आने वाला है, जिसके बारे में हम आपको इस वीडियो के ज़रिए विस्तार से बताएँगे। वेल, जनरेशन लीप अब बस कुछ ही दिनों की दूरी पर है और उससे पहले कहानी बहुत ही ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड हो रही है। आपको बता दें कि अब यहाँ पर आरोही के साथ एक बहुत बड़ा हादसा होने वाला है और उस हादसे की वजह से अभिमन्यु और अक्षरा हमेशा हमेशा के लिए एक दूसरे से जुदा हो जाएँगे। और साथ ही साथ आरोही मरते वक्त, इस दुनिया से जाते वक्त अपनी बहन से एक ऐसा वादा मांग लेगी जिसके बाद अक्षरा और अभिमन्यु का एक होना नामुमकिन हो जाएगा। क्या होने वाला है सीरियल में आगे, चलिए जानते हैं हमारी आज की इस खास रिपोर्ट में। तो सीरियल में आरोही की मौत होने वाली है। मरते मरते आरोही एक बहुत बड़ा वादा मांगेगी और किसी से नहीं बल्कि अक्षरा से। लेकिन दूसरी तरफ अक्षरा अभिमन्यु की बहुत बड़ी और भयंकर लड़ाई होने वाली है। अक्षरा अभिमन्यु पर इल्ज़ाम लगाएगी अपनी बहन की मौत का, तो वहीं अभिमन्यु अक्षरा पर आरोही की ज़िंदगी लेने का बड़ा ही संगीन इल्ज़ाम लगाता हुआ नजर आएगा और इसी बीच इन दोनों का रिश्ता बहुत ही बुरे तरीके से टूट जाएगा। वेल, कहानी में आगे क्या कुछ होने वाला है चलिए आपको सब कुछ पूरे विस्तार से बताते हैं। बट उससे पहले अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से करें, बेल नोटिफिकेशन दबाना आप बिल्कुल भी ना भूलें। दोस्तों, घर में आ चुके हैं दो गुंडे। उनमें से एक इंसान वो है जो पहले अभिमन्यु बिरला के हॉस्पिटल में काम करता था, लेकिन अभिमन्यु बिरला ने उसे नौकरी से निकालकर उसकी ज़िंदगी बर्बाद कर दी और ऐसे में वो आरोही से बदला लेने के लिए आया हुआ है। आरोही अपने घर की ढाल बनकर उस इंसान के सामने जाकर खड़ी हो जाती है। तभी ऐन मौके पर अक्षरा आती है और पूछती है कि ये सब कुछ तुम क्यों कर रहे हो। जब वो बताता है कि ये सब कुछ अभिमन्यु बिरला की वजह से हो रहा है तो कहीं ना कहीं अक्षरा उसका डटकर मुकाबला करने की तो कोशिश करती है, लेकिन हाथापाई के दौरान चाकू लग जाता है आरोही को और उसी वक्त पूरा बिरला परिवार और गोयनका परिवार वहां पहुंचता है, लेकिन तब तक बहुत ज़्यादा देर हो चुकी होती है। बिरला परिवार और गोयनका परिवार इस सदमे में होता है कि अभी अभी तो अभिनव जी गए थे और अब उनके घर की बेटी भी इस तरीके से हादसे का शिकार हो गई। अक्षरा चिल्लाएगी अभिमन्यु पर कि तुम्हारी वजह से ये गुंडा घर में आया है, तो वही अभिमन्यु कहेगा कि तुमने अगर हमें सही वक्त पर बुला लिया होता तो ऐसा नहीं होता। तुम हर बार हर मुसीबत से अकेले ही क्यों लड़ना चाहती हो? आरोही तुम्हारी वजह से चली गई। तो अक्षरा कहती है कि नहीं, तुम्हारी वजह से गई है। दोनों के बीच में बहुत भयंकर लड़ाई होती है और दोनों अपने अपने रास्ते अलग कर लेते हैं। आरूही मरते मरते रूही की ज़िम्मेदारी अक्षरा को देकर जाती है और कहती है कि मैं बिल्कुल भी नहीं चाहती कि रूही मेरी जो बेटी है वो बिरला परिवार में बड़ी हो। तुम कुछ भी करो लेकिन वादा करो कि रूही सिर्फ़ तुम्हारे साथ रहेगी। अपनी बहन को यह आखिरी वादा भी अक्षरा कर देती है। कहानी में आने वाला नया twist आप लोगों को कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताएँ। साथ ही वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना आप बिल्कुल भी ना भूलें।